Triage के पिछले एपिसोड में हमने देखा तोल जिंता को कहता है कि क्या तुम तिन को वापस ला सकते हो? जिंता तोल को पास्ट में भेज देता है। तोल की जॉब है कि वो तिन को उसका लव याद कराए, नहीं तो तिन फिर से मर जाएगा। पर उसे माए और रित के साथ की हुई पास्ट मिस्टेक्स भी फिक्स करनी होगी। वो तिन को फॉलो कर रहा होता है। वो क्लॉक टावर पे पहुंचता है, पर वो तिन के पास जा सके उससे पहले डियर तिन के पास जाती है। डियर तिन को पूछती है, तुम मुझे यहाँ पे क्यों लाए? तिन कहता है, एक सेकेंड, तुमने मुझे नहीं कहा था यहाँ पे मिलने का? डियर कहती है, नहीं। तिन पूछता है तो किसने कहा था? वो छोड़ो, तुम्हें कुछ खाना है? हम काफी टाइम से नहीं मिले। तोल ये सब देख रहा होता है। उतने में उसको आर्ट का फोन आता है और वो वहां से जाता है। तोल उसके घर पे होता है। वो सोच रहा होता है, कुछ भी मेरे हिसाब से क्यों नहीं जा रहा है। जिंता अपीयर होता है और वो कहता है, अगर वैसा होता तो बहुत इजी नहीं हो जाता। तोल कहता है, तुमने आने से पहले मुझे पूछा क्यों नहीं? जिंता कहता है, मैं हमेशा तुम्हारी साइड पे ही होता हूँ, तुम सिर्फ मुझे देख नहीं सकते। तोल कहता है, इसका मतलब आज तुमने तिन और वो लड़की को देखा, ऐसा कैसे हुआ? जिंता कहता है, बहुत रीजंस होते हैं जिससे वो मिले। तोल कहता है, अरे तो तुमने मुझे किए पहले क्लियरली क्यों नहीं कहा? जिंता कहता है, तुम इतना फ्रस्ट्रेट क्यों हो रहे हो छोटी छोटी बातों पे? अभी तुम्हें फोकस्ड होना चाहिए कि तिन तुम्हारे रिलेशनशिप को क्यों कंफ्यूज कर रहा है। इसीलिए उसे लगा कि डियर ने उसे क्लॉक टावर पे इनवाइट किया था। तोल कहता है, तो इसका मतलब है कि वो मुझे याद नहीं रखता और ये डियर लड़की मुझे रिप्लेस कर लेगी, तो मैं इसके बारे में क्या करूँ? जिंता डिसअपियर हो चुका होता है। तोल कहता है, what the hell, ये क्यों एकदम ही गायब हो जाता है? तोल सोचता है, मुझे खुद रास्ता ढूंढना होगा, मैं स्टार्ट कहाँ पे करूँ। पर वो फैंग को मैसेज करता है, कहता है कि मैं तिन का जूनियर हूँ, मुझे उसके साथ फ्लर्ट करना है, क्या आप हेल्प कर सकती है? फैंग, तिन और तोल कैफे में बैठे होते हैं। तिन पूछता है, फैंग मुझे नहीं समझ आ रहा है ये क्यों हमारे साथ बैठा है? फैंग कहता है, वो मुझे मिलने आया था तो मैंने उसे इनवाइट किया हमारे साथ बैठने के लिए, तुम रूड मत बनो, जितने ज्यादा होंगे उतना अच्छा है, राइट डियर? डियर कहती है, हाँ सच है। डियर तिन को केक खिलाती है। तोल फैंग की तरफ देखता है कि अरे मैं क्या करूँ अब। फैंग नॉड करती है कि मैं कुछ करती हूँ। वो कहती है, मुझे नहीं लगता कि हमें इतनी सारी केक्स खानी चाहिए, मुझे तो क्रिस्पी पोर्क बेसल खाना है, क्या तुम मेरे लिए बाय कर सकती हो? वो डियर को कहती है और उसे वहां से ले जाती है। तिन फैंग के पीछे उसका नाम बोले जाता है। फैंग चली जाती है। तोल तिन को बुलाता है, पर तिन अपना फोन यूज करता है और तोल को इग्नोर करता है। तोल कहता है, मुझे पता है कि हम गलत रास्ते से स्टार्ट हुए, पर क्या आप मेरी बात सुन सकते हैं? तिन कहता है, किसके बारे में? तोल कहता है, हम पहले एक दूसरे को जानते थे। तिन कहता है, मुझे पता है, जब हम यंग थे। तोल कहता है हाँ वो, पर हम उससे भी ज़्यादा एक दूसरे को जानते हैं, हम उससे ज़्यादा क्लोज है और मेरे पास प्रूफ भी है। वो तिन की बुक निकाल के उसे देता है और कहता है, ये देखो, ये सब आपने लिखा है। तिन बुक लेता है पर बुक एम्प्टी होती है। तिन कहता है, अगर तुम किसी को फूल करने का ट्राई कर रहे हो, अगली बार थोड़ा हार्डर ट्राई करना। तोल कहता है, मैंने तुम्हें फूल नहीं किया है। और वो बुक देखता है तो बुक में लिखा होता है सब कुछ। वो तिन को दिखाता है पर बुक तो एम्प्टी होती है। तिन कहता है, बस अगर तुम्हें लोगों को फूल करना है तो करो, पर मेरे पास इसके लिए टाइम नहीं है। फैंग कहती है, वो भी एक कंपैशनेट पर्सन है, तुम उसे परस्यू करते रहो, एक दिन वो ओपन अप करेगा। तोल कहता है, मुझे नहीं पता कि मैं उसे कैसे अप्रोच करूँगा। फैंग कहती है, अरे तुम लोग जब यंग थे तब क्लोज थे राइट, तो उसके पेरेंट्स को यूज़ करो। डॉक्टर साक माई की मॉम के केस के लिए एक इंटरनल इंक्वायरी फेस करते हैं। फिर वो चांग रॉय को फ़ोन करते हैं और कहते हैं, तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी, तुम्हारे पास सारा पावर है। वो कहता है, तुमने अच्छा काम किया है, पर तुम अभी क्वालिफाइड नहीं हो हमारे में से एक बनने के लिए, मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब कहता है, नहीं तुम्हें करनी ही होगी, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। चोंग चाई कहता है, ठीक है, ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम काफ़ी टाइम से साथ में काम कर रहे हैं। अगर तुम हमें टाइम फ्रेम में ट्रायल के पहले सब कुछ डिलीवर कर सकते हो तो तुम हमारी टीम को ज्वाइन कर सकते हो, पर ये टाइम में अपनी प्रॉब्लम सारी क्लियर कर लेना। डॉक्टर साहब कहता है, हाँ मैं ये जितना जल्दी हो सके उतना कर दूंगा। दोय साहब को पूछता है, हम पकड़े तो नहीं जाएंगे ना? डॉक्टर साहब कहता है, नहीं, अगर हम चीज़ें डिलीवर कर सकते हैं तो। दोय पूछता है, हम आगे क्या करें? रोसवान दे तो यहाँ से जा रही है, हम सेम ब्लड टाइप का फिर दूसरा किसी को कैसे ढूंढेंगे? साक कहता है, ये मैं खुद हैंडल करूँगा, तुम सिर्फ एविडेंस का ध्यान रखो और ये मेक श्योर करो कि वापस कुछ ना आ जाए। दोय कहता है, एविडेंस को हैंडल करूं, क्या आप चाहते हैं? डॉक्टर साहब कहता है, हाँ, उन सबको ठिकाने लगाओ, सारा एविडेंस और सारे विटनेसेस, कोई भी जीना नहीं चाहिए। दोय कहता है, पर मैं ये नहीं कर सकता। साक कहता है, डॉक्टर दोय मेरी बात सुनो, अपने फ्यूचर का सोचो, तुम्हारा रिच और पावरफुल फ्यूचर, जब तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा जो तुम चाहते हो, सिर्फ ये काम खत्म करो। दिन उसकी मॉम के साथ फोन पे होता है। उसकी मॉम कहती है, कॉल करने के लिए सॉरी, पर मेरी जो फ्रेंड है पैंग, वो चाहती है कि तुम उसके सन को ट्यूटर करो। दिन कहता है, मॉम मेरे पास तो सोने का भी टाइम नहीं है, मैं किसी को कैसे ट्यूटर करने जाऊँ? उसकी मॉम कहती है, कम ऑन, तुम उसे जानते थे जब तुम छोटे थे। पैंग ने कहा कि वो तुम्हारे सेम यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकते? दिन कहता है, आपने पूछा है तो मैं रिफ्यूज़ कैसे कर सकता हूँ। दिन तोल के पेरेंट्स के घर पे जाता है, वो लोग बात कर रहे होते हैं, उतने में तोल आता है। तोल की मॉम तोल को इंट्रोड्यूस करती है। वो कहती है, अरे हाँ, उसका नाम एक नहीं है अब, वो अब तोल से जाता है, उसके हाई स्कूल में फ्रेंड्स ने उसे नाम दिया था। दिन कहता है, उतना अजीब नहीं है दो नाम रखना, मेरे फ्रेंड के भी दो नाम हैं। तोल पूछता है, वो क्या है? तिन कहता है नोजी। मेरा मतलब है रोजी। और वो एक नोजी है सो हम उसे ऐसे बुलाते हैं। तिन कहता है, हम ट्यूटरिंग सेशन स्टार्ट करें ताकि बहुत लेट ना हो जाए। तोल कहता है, अभी मैंने कुछ खाया नहीं है। उसकी मॉम कहती है, चलो हम खा लेते हैं पहले। तिन कहता है, फिर बहुत लेट हो जाएगा, रात को घर जाना डेंजरस हो सकता है। तोल के डैड प्रपोज करता है तो तुम यहीं पे सो जाओ, तुम तोल के साथ सो जाना तो कोई जल्दी नहीं होगी। तिन कहता है, आप श्योर है? उसके डैड कहते हैं श्योर। तिन कहता है आ, मुझे कल सुबह शिफ्ट है तो मुझे नहीं लगता ये अच्छा टाइमिंग होगा। तोल कहता है हम कल सुबह चले जाएंगे, हॉस्पिटल मेरे घर से नज़दीक ही है। तोल की मॉम कहती है हाँ मैं भी वरीड हूँ, तुम यहीं पे सो जाओ अगर तुम उससे ओके हो तो। तिन कंफ्यूज होता है और तोल स्माइल करता है। फिर तिन कहता है ओके। तिन तोल को ट्यूटर कर रहा होता है। तोल सोचता है आज रात मुझे फाइनली चांस मिलेगा उसे किस करने का। तिन एक्सप्लेन कर रहा होता है और तोल उसे देख रहा होता है। तिन कहता है तुम सुन रहे हो? तोल कहता है हाँ। फिर वो उसे क्विज करता है। तोल कहता है मुझे अभी भी समझ नहीं आया, क्या तुम फिर से कर सकते हो? तिन स्टार्टिंग से स्टार्ट करता है। तोल वो एक्सक्यूज़ यूज़ करके उसकी तरफ लीन करता है ताकि वो उसे किस कर सके। तिन ये नोटिस करता है और दूर हो जाता है। वो कहता है क्या कर रहे हो? तोल कहता है सॉरी मैं नंबर को नहीं देख सकता था। तिन कहता है तो मुझे बताओ, इतने क्लोज मत आ जाओ, चलो हम थोड़ा ब्रेक लेते हैं, इसके बाद में कंटिन्यू करेंगे। तोल सोचता है ये प्लान तो काम नहीं कर रहा है तो मुझे एक सेकेंड प्लान की ज़रूरत होगी। वो पूल में कूद जाता है और ड्राउन होने का नाटक करता है। तिन उसे बचाता है, वो उसे पूल के बाहर निकालता है और उसकी पल्स चेक करता है। तोल जागता नहीं है पर उसने उसकी पल्स चेक की होती है तो उसे पता है कि तोल को कुछ हुआ नहीं है। वो कहता है तुम्हारी ब्रीदिंग नॉर्मल है, जब खड़े हो जाना चाहो हो जाना। और तिन अंदर जाता है। तोल खड़ा होता है और सोचता है डैम it, ये प्लान भी काम नहीं किया। तिन और तोल तोल के बेड पे होते हैं। तोल कहता है वो पूल के बारे में। तिन कहता है भूल जाओ, तुम सिर्फ एक बच्चे हो जो खेल रहा है। तोल कहता है सो उसके बारे में सोचो तो ये जब हम छोटे थे उसकी मुझे याद दिलाता है, जब मैं ड्राउन हुआ था। तिन कहता है तुम्हें याद है? तोल कहता है ऑफ कोर्स मुझे याद है। तिन कहता है मैं बहुत ही डर गया था, वो मेरा भी फॉल्ट था, अगर मैं टाइम को टर्न बैक कर सकता मैंने वो मॉडल तुमसे स्टील नहीं किया होता। तोल कहता है that's okay, मुझे लगता है कि वो इंसिडेंट अच्छा था, अगर मैं ड्राउन नहीं होता तो हम ऐसे नहीं मिलते। क्या आपको लगता है कि ऐसे मिलना एक अच्छी चीज़ थी? तिन कहता है मैं नहीं जानता, नॉर्मली मैं लोगों के साथ नहीं होता, मैं जितने ज़्यादा लोगों को मिलता हूँ मुझे उतना गुस्सा आता है, मेरी लाइफ में केओस और कॉन्फ्लिक्ट ही होता है। तोल कहता है पर तुम एक डॉक्टर हो, तुम्हें लोगों को मिलना तो पड़ेगा ही। तिन कहता है नॉर्मली ईआर पेशेंट्स उनके डॉक्टर के साथ उतनी बातें नहीं करते हैं। मेरी ड्यूटी लाइफ को प्रोलॉन्ग करनी है और उन्हें दूसरे डॉक्टर्स के पास भेजना है। बस टोल कहता है, ये सच है, पर ईआर रूम में जो डॉक्टर्स होती है, नर्स और स्टाफ, इम्पॉसिबल होगा लोगों को अवॉइड करना। तिन कहता है, वो तो अनअवॉइडेबल है, इसीलिए तो मेरे फ्रेंड्स मुझे पुश करते रहते हैं वो प्रोफेसर के बारे में चीज़ें फाइंड आउट करने का। टोल कहता है, प्रोफेसर, आप डॉक्टर साक्ता की बात कर रहे हो? तिन कहता है, वेट, तुम्हें उसके बारे में कैसे पता? तोल कहता है, आ, मेरा दोस्त, उसने उस, वो डॉक्टर से सर्जरी करवाई थी, उसका नाम वारिद है, क्या आप उसे जानते हैं? तिन कहता है, हाँ वो लड़का, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है हीरो या डिटेक्टिव बनने में, एंड में रियल वर्ल्ड में जस्टिस तो होता ही नहीं है। तोल कहता है, आप ऐसा क्यों सोचते हैं? तिन कहता है, सोचो इसके बारे में, वो ड्रंक ड्राइवर जो एक पर्सन को हिट करे और उसके साथ कुछ भी ना हो, पर वो जो इनोसेंट पर्सन था वो मर गया, वो उसका फॉल्ट नहीं था तो भी। तोल पूछता है, आपकी सिस्टर के जैसे? तिन उसकी तरफ देखते रहता है और तोल कहता है, आ, मुझे अपनी मॉम से पता चला, आपकी मॉम ने उन्हें कहा, मुझे लगता है आपकी सिस्टर शायद चाहती होगी कि आप ब्रेव बने और जो राइट है वो करें। तिन कहता है, सो जाओ और इसके बारे में कभी बात मत करना। तिन सो गया होता है पर तोल जाग रहा होता है। वो उसके नज़दीक आने का ट्राई करता है और उसे किस करने का ट्राई करता है, पर वो कर पाए उससे पहले तिन जाग जाता है। तोल सोने का नाटक करता है। तिन को याद आता है जब वो शूट हुआ था, वो जर्क लेके जागता है और उसको उसकी नोटबुक दिखती है। इस बार जब वो नोटबुक में से पढ़ता है उसे सब कुछ दिखता है। अगली सुबह तोल जागता है और देखता है कि तिन वहाँ पे नहीं होता है। तिन हॉस्पिटल में होता है, उसे उसकी डेथ याद आ रही होती है। उसे तोल के साथ की बाकी भी मेमोरीज याद आती है। गैप आता है और वो तिन को सिंह के पास ले जाता है। सिंह कहता है, तिन, मुझे रित के लिए जस्टिस चाहिए, अगर तुम स्पीक आउट करते हो तो सब खत्म हो जाएगा। तिन कहता है, तुम्हें जो करना है करो, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता है और मुझे ये कहने दो, ये तुम्हारा जस्टिस ढूंढना ये यूजलेस है, सिर्फ एक्सेप्ट कर लो इसे। सिंह कहता है, तुम जस्टिस में बिलीव नहीं करते, वो तुम्हारा बिजनेस, पर किसी और के बारे में भी सोचो। तुम्हारी बहन को जस्टिस नहीं मिला तो उसका मतलब ये नहीं है कि बाकी सबको भी नहीं मिल सकता। तिन सिंह को अटैक करता है। सिंह उसे एक्यूज करता है, क्यों, क्या तुम्हें डर लगता है कि तुम एक्सपोज हो जाओगे? तिन कहता है, शट अप, मैं यहाँ पे सिर्फ एक रेजिडेंट हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? सिंह कहता है, अगर तुमने कुछ गलत नहीं किया है तो तुम्हें इतना डर क्यों लग रहा है? तिन सिंह को अटैक करता है पर गैप उनके बीच में आता है और कहता है, ये बकवास के लिए लड़ना बंद करो। सिंह कहता है, ये सिर्फ किसी की सुन नहीं रहा है। सिंह तिन को फिर से प्रवोक करता है, गैप उन्हें फिर से स्टॉप करता है। गैप कहता है, तुम उसे प्रवोक करना बंद करो। सिंह कहता है, तुम उसकी साइड ले रहे हो। वो तिन को कहता है, फाइट मत करो। तिन गुस्से में चला जाता है। गैप सिंह को कहता है, सिंह तुम काम डाउन हो जाओ। सिंह कहता है, मैं कैसे करूँ वो, हाँ तुम नहीं देख सकते कि वो कितना सेल्फिश है? क्या तुम ऐसा किसी और के साथ होने दे सकते हो?
गैप कहता है, सिंह, तुम अपना गुस्सा मेरे पे नहीं निकाल सकते। मैं भी ह्यूमन हूँ, मेरे पास भी फीलिंग्स है। मैं समझ सकता हूँ कि तुम्हें रित की हेल्प करनी है, पर तुम सिर्फ़ रित के बारे में ही सोच रहे हो। हर चीज़ रित के बारे में ही होती है। मेरी फीलिंग्स का क्या? मुझे ये सब सुनना पड़ता है। ऐसा लगता है कि तुम मेरी फीलिंग्स की केयर ही नहीं करते। गैप गुस्से में चला जाता है। दो ये सब कैमरा में देख रहा होता है। वो डॉक्टर साहब को बताता है। डॉक्टर साहब कहता है, इसके बारे में सोचो तो दिन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ई आर में होता है, तोल आता है और वो कहता है कि आपने मुझे कहा क्यों नहीं कि आप सुबह जा रहे हैं। तिन कहता है, मैं जल्दी में था सो मैंने तुम्हें नहीं कहा। तोल कहता है, आपको मुझे कहना चाहिए था, मैं आपके लिए कितना वरीड था। तिन कहता है सीरियसली तुम्हें चिंता करने की क्या ज़रूरत है? क्या हम बॉयफ्रेंड्स हैं? क्या मुझे अपनी लाइफ के बारे में तुम्हें बताना पड़ेगा? हम्म? तोल कहता है, आप ओके हैं? तिन कहता है क्वेश्चंस पूछना बंद करो। तोल कहता है, मैं कहीं नहीं जा रहा जब तक आप मुझे नहीं बताते कि आपके साथ क्या हो रहा है। आप मुझे ऐसे इग्नोर क्यों कर रहे हैं? तिन कहता है, तुम मुझे परेशान क्यों कर रहे हो? मुझे गुस्सा आ रहा है। तुम्हारे पास उतना टाइम है दूसरे लोगों के काम में दखल देने का? कौन होते हो तुम हाँ? क्या कोई स्टॉकर हो? तोल कहता है, मैं ऐसा नहीं हूँ। तिन कहता है, मुझे तुम्हारा चेहरा वापस नहीं देखना है। और तिन वहाँ से चला जाता है। गैप डॉक्टर्स लाउंज में होता है और वो सिंह को गालियाँ दे रहा होता है। सिंह पीछे से कहता है, वो लास्ट पार्ट क्या था? गैप कहता है, ओ पी सिंह, तुम यहाँ कब आए? सिंह कहता है, तुम जब मेरे सेल्फिश होने की बात कर रहे थे तब से? वो उसे इंस्टेंट नूडल्स देता है और कहता है, तुम्हें भूख लगी है? मैं तुम्हारे लिए लाया। गैप कहता है, मुझे नहीं चाहिए। मुझे नहीं भूख लगी। गैप के स्टमक में से आवाज़ आती है। सिंह कहता है, तुम्हारे स्टमक की स्क्रीमिंग मैं हॉस्पिटल के बाहर से भी सुन सकता था और तुम कह रहे हो तुम्हें भूख नहीं लगी है, ये ले लो। गैप कहता है, तुमने ये क्यों बाय किया? मैंने तो तुम्हें कहा नहीं था। सिंह कहता है, वेल, क्या मैं माफ़ी नहीं मांग सकता? गैप कहता है हम्म उसे यहीं पे छोड़ दो, मैं बाद में खा लूँगा। सिंह कहता है, गैप, मैं बहुत ही सॉरी हूँ, अगली बार मैं तुम पे ऐसे गुस्सा नहीं होऊँगा। गैप कहता है, तुम ऐसा फिर से करोगे, मुझे पता ही है। सिंह कहता है, मैं नहीं करूँगा, मैं ज़्यादा काम और जेंटल रहूँगा, मैं तुम्हें अपसेट नहीं करूँगा। फिर वो अपनी पिंकी एक्सटेंड करता है और कहता है, मेरे पे गुस्सा मत हो। गैप उसे लेता है। सिंह कहता है, तो अब हम ओके हैं? गैप कहता है, एक कप ऑफ नूडल्स काफ़ी नहीं है आज सुबह तुमने जो किया उसके लिए। सिंह कहता है, तो मैं क्या करूं? गैप कहता है, आज तुम्हारा रूम फ्री है? सिंह कहता है, हाँ, क्यों? गैप स्माइल करता है। सिंह कहता है, तो हम आफ्टरनून शिफ्ट पे काम नहीं करेंगे और हम मेरे रूम में जाएंगे, पर हम करेंगे क्या? गैप कहता है, तुम देखोगे। सिंह स्माइल करता है। डॉक्टर साहब तिन को बुलाते हैं और वो कहते हैं, आज मैंने तुम्हें यहाँ इसलिए बुलाया है क्योंकि मेरे पास तुम्हारे लिए एक स्पेशल प्रपोजल है। तिन कहता है, अगर आप ये चीज़ के लिए मुझे बुलाते हैं तो thank you कहना चाहूँगा, पर मैं कुछ लैक नहीं करता हूँ। साक कहता है, मुझे पता है कि तुम्हें कॉन्कैन वापस जाना है, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ वहाँ का ऑफिशियल ईआर डॉक्टर बनने में, क्या तुम इंटरेस्टेड नहीं हो? मुझे पता है कि ईआर रूम में आजकल कुछ पेशेंट्स आते हैं जिनको तुम ट्रीट करना नहीं चाहते, जैसे कि वो ड्रंक ड्राइवर्स और जो लोग एक्सीडेंट में होते हैं और बैड लोग जो दूसरे को विक्टिमाइज करते हैं। क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये लोग डिज़र्व करते हैं उन्होंने जो कुछ किया है उसके लिए? तिन कहता है, आप एग्जैक्टली क्या मांग रहे हैं मुझसे? डॉक्टर साहब कहता है, इतना सब मत सोचो डॉक्टर तिन, तुम सिर्फ अपनी जॉब करो। अगर कोई ड्रंक ड्राइव केस होता है तो उसे मेरी तरफ भेज देना, वो लड़के को जैसे तुमने भेजा था वैसे ही। उनके पास जो है वो बाकी लोगों को सेव कर सकता है और तुम्हारे पास टाइम होगा उनको ट्रीट करने का जो डिजर्व करते हैं। इसके बारे में क्या सोचते हो? कुछ ज़्यादा मत सोचना, तुम ऐसे लोगों के वजह से ही सफ़र कर रहे हो जब से तुम्हारी सिस्टर मर गई। मुझे लगता है कि ये फेयर है उन लोगों के लिए जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लैक करते हैं। सो, तुम्हें घर जाना नहीं है, शायद तुम्हें अपनी scholarship डेट पे नहीं करनी है, नहीं तो तुम यहाँ पे हमेशा के लिए फंस जाओगे। तिन कहता है, ये कैसे काम करेगा? डॉक्टर साहब कहता है, मुझे एक नई जॉब मिलने वाली है और मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ उसमें काम करो। वो तिन के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करता है और कहता है, ये छोटी सी डिपॉजिट है, अगर तुम प्रूव कर सकते हो कि तुम हमारे सीक्रेट्स कीप कर सकते हो, ये नंबर बढ़ता ही जाएगा फ्यूचर में। तिन कहता है, ओके, मुझे इसके बारे में सोचने दीजिए प्रोफेसर। डॉक्टर साहब कहता है, ठीक है, मैं होप करता हूँ कि हम एक दूसरे को फ्यूचर में हेल्प कर सकेंगे। तो वो सोच रहा होता है, मैं उसके पास कैसे वापस जाऊँ ये फाइट के बाद में, अरे मैं क्या करूँ। उतने में जिंता आता है और कहता है, टाइम बहुत जल्दी जाता है नहीं, तुम्हारे पास अब सिर्फ एक दिन बाकी है सब कुछ फिक्स करने के लिए। कल 10:55 पीएम को तुम्हारा टाइम कंटिन्यू रहेगा और वो कभी टर्न बैक नहीं होगा। तो वो कहता है, मुझे पता है, मैं अपना बेस्ट ही कर रहा हूँ, पर ये दिन वैसा दिन नहीं है जिसको मैं जानता था। बहुत अच्छा होगा अगर वो वाला दिन वापस आ जाए। जिंता कहता है, ओए वो तुम्हारी ड्यूटी है दिन को सही पाथ पे वापस लाने की, उसने तुम्हारी हेल्प की थी वैसे ही। और मुझे वार्न करने दो, ये लूप में वो अब लाइफ को वैल्यू नहीं करता पिछले लूप्स की जैसे। तोल पूछता है, ये इसकी वजह से है? जब तुमने कहा अगर मैं तिन के साथ नहीं होऊंगा तो वो डिजास्टर होगा, उसका मतलब है कि वो कोई गलत रास्ते पे जाएगा, राइट? जिंता कहता है, शायद। ऑलराइट, मैंने तुम्हारी बहुत हेल्प की है, अब से तुम्हें खुद की हेल्प करनी पड़ेगी। और ये नोटबुक वो बहुत ही चीट करती है, अगर तुम्हें उसको यूज़ करना आता हो तो। वो जिंता हंसता है और फिर वो गायब हो जाता है। तोल नोटबुक को कंसल्ट करता है और वो डिड्यूस करता है कि तिन ऐसा इसलिए है क्योंकि उसने रित की लाइफ सेव नहीं की थी। वो सोचता है कि अगर वो रित को उसके साथ बात करने लाएगा तो वो वनरेबल हो जाएगा। अगर वो सिंह की हेल्प करता है डॉक्टर साहब को एक्सपोज करने में तो मुझे चांस मिलेगा तिन को वापस लाने का। रित को तोल का फोन आता है। तोल कहता है, मैं मदद करना चाहता हूँ डॉक्टर साहब को एक्सपोज करने के लिए, मैं चाहता हूँ कि तुम तिन से बात करो, पर ये तुम्हें खुद करना होगा, मैं तुम्हारे साइड पे हूँ, तुम मुझे हॉस्पिटल में जल्दी से मिलो। रित कहता है कि मैं तुम्हें आठ बजे मिलता हूँ, अभी मेरा मॉम के साथ डिनर है। रित फ़ोन रख देता है। कोई उसे पूछता है कि क्या तुम वारित हो? वो दोय होता है। वो कहता है, सिंह तुम्हें बुला रहा था। सिंह ग्रोसरीज खरीद के घर पे आता है। रित और दोय वहाँ पे हैं। रित बेहोश है और दोय के हाथ में एक गन है। और यहाँ पे ट्रियाज एपिसोड 12 खत्म होता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी चैनल को Subscribe कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।